शोशल मीडिया पर देखते होंगे आप कि कभी सेफटे पिन तो कभी बिजली की तारों को कपड़ा बना लेने वाली उर्फी जावेद इन दिनों अपनी बेभाकी और अड्रेसिंग को लेकर फिर चर्चा में आ गई है शारुखान की कॉंट्रोवर्शिल फिल्म को लेकर अच्छी प्रसिक्रिया दी और कहा कि शारुखान चे कहो मुझे अपनी दूसरी बीवी बना ले बॉर्फी जी परटान के बारे में क्या बोलना चाहोगे आप पताए ना प्रफी जी च्या कहना चाहोगे आप पताई ना इपको बता देखा नहीं अभी तक? कितने एक्साइटेड हो आप देखने के लिए? थेक्षा वाइकट गें को क्या बोलना चाहोगे आप? मुझे बोईकॉट का अब स्चारुख खान को देखी हो या है शारुख जी को क्या बोलना चाहोगे आप? आपको बता दे उत्रक्रदेश की राजधान लखनव से आई एक इसलामिक परिवार में जन्मी एक ऐसी लड़की जिसे ना ही दुनिया की समझ थी ना ही जिन्दगी की फिर भी मुंबई जैसे बड़े शहर में अपने शहर से आना और मुंबई में अपनी एक अलग पहचान बनाना वाकई काबिले तारीख है उर्फी जावेद बिग बॉस सीजन 15 में दिखाई दी थी बिग बॉस OTT के बाद उर्फी जावेद दुनिया के सामने आई थी जिसके बाद उनके करियर के शुरुआत हुई करियर के शुरुआत उन्होंने टेलिविजन में कई डेली सोप्स में काम करके भी किया था वहीं आज न सिर्फ हमारा देश बलकि हॉलिवड में भी उनके कई फैंस हैं बॉलिवड में सबसे पहले रणवीर सिंग ने उर्फी के कॉन्फिडेंस और उनके पहनावे की तारीफ की थी एक्टिंग से अपने करियर की शुरुआत करने के बाद आज उर्फी जावेद को एक फैशन डिजाइनर के रूप में जाना जाता है ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए देखते रहे जेटी न्यूज ओनली टृत और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब न्यूज चानल जेटी न्यूज ओनली टृत